नमस्कार, ek news24 देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ तान्या सिंह। देखिए, चिराग पासवान जिन्हें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का समर्थक और हनुमान माना जाता था, अब अपने पुराने तेवर दोहराने लग गए हैं। हाल के दिनों में चिराग ने अपनी पार्टी यानी कि लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास के साथ स्वतंत्र रुख अपनाया है और बिहार की राजनीति में एक अलग पहचान बनाने पर भी जोर दिया है। आपको बता दें कि कुछ समय से चिराग पासवान बीजेपी से दूर होते दिखाई दिए हैं और बिहार के मुद्दों पर अपनी अलग राय भी रखने लगे हैं। यह रुख उनके और बीजेपी के बीच बदलते समीकरणों का संकेत भी दे रहा है, जिससे बिहार की राजनीति में एक नया समीकरण और गठबंधन की भी चर्चाएं तेज हो गई हैं। तो ऐसी तमाम मुद्दों पर हम बात करेंगे। बात करने के मेरे साथ दो सहयोगी मौजूद हैं, प्रिया और स्नेहा। तो सबसे पहले हम बात करेंगे प्रिया से। प्रिया, जिस तरह से चिराग पासवान आजकल बीजेपी से दूरी बनाते हुए नजर आ रहे थे, जैसे सुर्खियों में खबर आया था, लेकिन अभी हाल ही में चिराग पासवान फिर से नरेंद्र मोदी की तारीफ करते नजर आ रहे हैं, तो उस मुद्दे ने काफी सुर्खियों में ले लिया है, तो उस पर आपको क्या कहना है?
देखिए, चिराग पासवान और अब देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के दोनों के रिश्ते काफ़ी खास माने जाते हैं और ये आज से नहीं, जब से चिराग पासवान छोटे थे तभी कहा जाए तो मोदी जी उन्हें अपने बेटे के समान, पुत्र के समान मानते हैं। हालांकि कहा जाए तो बिहार की राजनीति में कब क्या हो जाए ये कोई नहीं जानता है। और रहा बात केंद्रीय मंत्री चिराग पासवान की, तो अनेकों वीडियो सोशल मीडिया पे है जिसमें साफ तौर पे चिराग पासवान कहते नजर आते हैं कि मोदी हमारे पिता तुल्य हैं। मोदी जी को वो अपने पिता के समान मानते हैं। हालांकि मोदी जी भी उन्हें अपने बेटे के समान मानते हैं। चिराग के दुख के घड़ी में पिता के समान के तौर पे मोदी जी हमेशा अपना हाथ चिराग पासवान पे रखे हैं और नतीजे भी इसके सामने आए। जैसा कि देख लीजिए कि लोकसभा चुनाव की बात की जाए 2024 की, जिसमें चिराग पासवान मोदी के नारे से आगे बढ़े। कहा जाए तो मोदी के दमखम के साथ कहा जाए तो हमेशा से वो यही बात कहते रहे, दोहराते रहे कि हमारे मोदी जी का सपना है बिहार का विकास करना। मोदी जी के विकसित भारत के सपने को मैं पूरा करने के लिए जनता के बीच आया हूं। और लगातार देख लीजिए कि जनता भी जमकर चिराग पासवान को समर्थन किया और उसी पर पांचों के पांचों सांसदों ने भी जीत दर्ज की। यानी चिराग पासवान मोदी को अपना मानते हैं और मोदी का हाथ हमेशा चिराग पासवान पे रहता है। चाहे संसदीय बैठक में जब चिराग पासवान मोदी को आमने सामने देखा जाता है तो मोदी जी हमेशा चिराग के सिर पर हाथ रखते हैं और जैसे ही चिराग मोदी के सामने जाते हैं तो उनके पैर को नमस्ते करते। कई तस्वीरें सोशल मीडिया पे वायरल होती है जिसको लेकर ये भी कहा जाता है कि चिराग पासवान काफी सुलझे व्यक्ति माने जाते हैं। जी,
पासवान की नाराजगी का कारण क्या है, जनता जानना चाहेगी, क्योंकि जिस तरह से चिराग पासवान ने बीजेपी से दूरी बना ली, लेकिन अब सुर्खियों में खबर ये आ गई कि चिराग पासवान फिर से बीजेपी की ओर मतलब त्वरित हो रहे हैं, उनके खिलाफ उनके लिए बोलते हुए नजर आ रहे हैं, तो उस पर आप क्या कहेंगे?
देखिए तान्या, अगर राजनीति की बात की जाए तो राजनीति में आपका दोस्त कौन होगा और दुश्मन कौन होगा, सीधे तौर पर समीकरण से यह अंदाजा लगाया जाता है और जिस तरफ उनके पक्ष मजबूत होते हैं उसी हिसाब से दोस्ती और दुश्मनी की जाती है।
जी।
तो एक तरफ जहां चिराग बीजेपी के, यूं कहें मोदी सरकार के हनुमान कहे जाते थे, लेकिन बीच में खबरें आई थी कि कुछ नाराजगी चल रही थी, जिसकी वजह से वो कहीं ना कहीं ये कहा जा रहा था कि अब चिराग पासवान शायद साइडलाइन होते नजर आ रहे हैं, क्योंकि कई ऐसे बयान उनके खुलकर के सामने आए थे जो इस ओर संकेत कर रहे थे।
जी।
ताज़ा मामला था जब उन्होंने ये यहाँ तक कह दिया था कि मैं मंत्री पद से इस्तीफा दे दूंगा, अगर संविधान या आरक्षण के साथ खिलवाड़ होता है तो मैं सीधे तौर पर अपने पिता के नक्शे कदम पर चलकर मैं भी मंत्री पद से इस्तीफा दे दूंगा।
जी।
बहुत बड़ा बयान था उनका।
जी, बिल्कुल।
इसके बाद भी चिराग पासवान का एक और बयान खुलकर के सामने आया था, जहां वो विपक्ष के नेता राहुल पर, यानी जो कांग्रेस के राहुल है, उनकी तारीफ करते हुए सीधे तौर पर चिराग पासवान को देखा गया था और राहुल को लेकर के उन्होंने यहां तक कह दिया था कि वो काफी दूरदर्शी नेता है। तो सीधे तौर पर अगर कांग्रेस के विपक्षी दल के इतने बड़े नेता को लेकर के आप तारीफ कर रहे हैं तो ये बड़ा संकेत देखा जा सकता है।
जी।
इसके अलावा भी चिराग पासवान ने वक्फ बोर्ड और लैटरल एंट्री, एंट्री और आरक्षण के मुद्दे पर भी नाराजगी सीधे तौर पर जताई थी और जातिगत जनगणना का भी उन्होंने समर्थन किया था। तो ये सब ब-, बहुत बड़ा सवाल निकल करके आता है तान्या, जो सीधे तौर पर ये इशारा कर रहा था कि चिराग पासवान क्या पता किस मुद्दे को लेकर, लेकिन कहीं ना कहीं बीजेपी से रुष्ट नजर आ रहे थे।
लेकिन तान्या आपको बता दें, हालांकि जैसा स्नेहा जी ने कहा वाकई उसमें सच्चाई भी थी, जिस तरह से चिराग पासवान मोदी के कई बड़े फैसले पर नाराजगी जताते रहे, लेकिन मोदी इन बातें को, बातों को काफी अच्छे से पकड़ लिए थे और यही कारण रहा कि मोदी का और बीजेपी के बड़े कद्दावर नेताओं का पशुपति पारस, जो कि चिराग पासवान के चाचा के साथ साथ आरएलजेपी पार्टी के सबसे प्रमुख चेहरे हैं, उनके साथ बीजेपी के कद्दावर नेताओं का मिलना जुलना शुरू हो गया, जिस दौरान चिराग पासवान थोड़े छठे भी दिखे।
जी। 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 जी।
कई बड़ी संसदीय बैठक होती है, उस बीच चिराग पासवान मौजूद नजर नहीं आते, जो कई सवाल खड़े करते हैं। लेकिन कहा जाए, जैसा कि स्नेहा जी ने कहा कि चिराग पासवान लगातार मोदी के फैसले पर नाराजगी जताए, तो आपको याद होगा झारखंड चुनाव के सीट बंटवारे, जैसे सीट बंटवारे की बात आती है, चिराग पासवान पूरे दमखम के साथ मोदी के समर्थन के साथ बोलते रहे जनता के बीच जाकर कि झारखंड से चुनाव लड़ूंगा, कई प्रत्याशी उतारूंगा, यहाँ तक कि 15 से 18 सीटों की भी उन्होंने बात दर्ज की थी।
जी।
लेकिन इस दौरान जैसे सीट बंटवारे का रिजल्ट परिणाम आता है, चिराग पासवान को कुछ नहीं मिलता है।
जी, बिल्कुल।
यानी साफ जाहिर होती है कि मोदी जितना हाथ देते हैं उतना ही हाथ खींच भी लेते हैं।
जी, बिल्कुल।
जी
तो जैसे चुनाव को लेकर झारखंड की जनता भी काफ़ी उत्सुक नजर आ रही है प्रिया, सवाल मेरा ये भी है कि झारखंड की जनता का चिराग पासवान की तरफ रुख कैसा होगा? आखिर झारखंड की जो जनता है वो किस तरह से देख रही है चिराग पासवान को?
देखिए, चिराग पासवान जब भी झारखंड जाते हैं, जनता के बीच जाते हैं, संबोधन करने जाते हैं, तो जनता जमकर हुंकार भरती है और चिराग पासवान के साथ साथ वहां मौजूदा जितने भी पार्टी के सांसद हैं उनके भी नारे लगाए जाते हैं, जनता यानी फुल सपोर्ट करती है। आपको याद होगा चिराग पासवान का कुछ दिन पहले एक वीडियो सोशल मीडिया पे आया था जहां पे वो झारखंड जाते हैं, जनता के बीच जाते हैं और वहाँ इतनी तादाद में भीड़ रहती है कि लोग वहाँ ना ही धूप और बारिश देखते हैं, कई तादादों में लोग वहाँ मौजूद रहते हैं। और चिराग पासवान वहां से बड़ी हुंकार भरते हुए नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव पर भी कटाक्ष करते हैं। यहाँ तक कि उन्होंने ये भी बातें दर्ज कर दिया कि मैं झारखंड की जनता के लिए हमेशा खड़ा रहूंगा, बेटे के तौर पे बिहार का विकास में लगा हुआ हूँ, झारखंड का भी विकास करूंगा, क्योंकि उनके आदरणीय पिता स्वर्गीय रामविलास पासवान जी का सपना था कि उनका बेटा या फिर वो खुद झारखंड के विकास में अपना योगदान दे।
जी। जी।
और चिराग पासवान अभी भी उनको भले ही एक सीट मिली हो चतरा विधानसभा, लेकिन इसके बावजूद भी चिराग पासवान वहां पूरे दमखम के साथ जाते हैं, जनता के बीच जाते हैं और जनता वहां उन्हें फुल सपोर्ट कर रही है।
देखिए प्रिया, मेरा एक सवाल आपसे ये भी रहेगा कि जिस तरह से चिराग पासवान ने इस्तीफा देने की बात कही थी, मंत्री पद से इस्तीफा देने की बात कही थी, जो मामला काफ़ी सुर्खियों में रहा था, तो इस मामले में हमारी सहयोगी स्नेहा ने भी काफ़ी अच्छी अच्छी बातें कही हैं, तो उस मामले में विपक्ष ने भी काफ़ी इस मामले को घसीट घसीटा था, तो इस पर आप क्या कहिएगा?
जी बिल्कुल। बिल्कुल, देखिए, विपक्ष लगातार चिराग पासवान की कोई भी मुद्दे हो उसको घसीटते ही है, क्योंकि चिराग पासवान वो चेहरे हैं जो छोटी सी उनकी बातें काफी जोरों शोरों से फैल जाती है और तूल पकड़ लेती है।
तूल पकड़ लेती है। जी जी
और साफ तौर पे देखा जाए तो चिराग पासवान वो चेहरा है जिस पे बिहार की जनता भरोसा करती है, न सिर्फ नेशनल क्रश के जरिए बल्कि एक राजनीति के तौर पे कहा जाए, एक बेटे के तौर पे बिहार की जनता उन्हें मानती है।
जी बिल्कुल। जी जी
आपको याद होगा जब लोकसभा चुनाव नजदीक आया था उस दौरान बिहार के सीएम के रूप में भी चिराग पासवान को देखा गया था।
जी
और यही कारण रहता है कि अगर विपक्ष को छोटी सी भी छोटी जानकारी मिलती है चिराग पासवान के बारे में तो वो पूरे दमखम के साथ जोरों शोरों से हवा भरने का काम करते हैं। लेकिन अभी जो चिराग पासवान का तेवर है वो बिल्कुल पहले से ज़्यादा नॉर्मल हो गया है।
जी।
रहा बात पहले मोदी के कई फैसलों पे नाराजगी जताए, उनका कहना था कि मोदी की मैं इज्जत करता हूं इसलिए मैं हूं, मैं बीजेपी का इज्जत नहीं उतना करता हूं।
जी। जी। बिल्कुल।
जैसे साफ तौर पे देखा जाए तो बीजेपी पार्टी से नहीं वो जुड़े हैं, वो मोदी से जुड़े हैं।
जी जी बिल्कुल।
ऐसा कईयों बार चिराग पासवान खुद अपनी जुबान से बोले हैं। देखा जाए तो चिराग पासवान मोदी के समर्थन करते हैं, मोदी का सोच को आगे बढ़ाना चाहते हैं। हालांकि मोदी जिस तरह से 3.0 जो अपने नए शासनकाल में आ गए हैं, इसे लेकर और भी ज्यादा मोदी के चर्चाएं तेज हो गए हैं। इस दौरान चिराग पासवान का तेवर मोदी के तरफ काफी रुझान देखने को मिला।
आपने देखा होगा जो सोशल मीडिया पे इन दिनों वीडियोस वायरल हो रही है, उसमें चिराग पासवान फिर से मोदी के हनुमान की बातें ज़िक्र कर रहे हैं।
बिल्कुल, जी।
बार बार हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की जो संकल्प है, उनका जो सोच है, उसके साथ मैं सुदृढ़ होकर खड़ा हूँ, इस तरह से बयान करते नजर आ रहे हैं। यानी साफ जाहिर होती है कि चिराग पासवान ये बात अच्छे से समझते हैं कि बिना मोदी के या फिर मोदी के समर्थन जो बीजेपी फैक्टर होता है, तानिया आपको बता दें वो बिहार में और झारखंड अन्य राज्यों में काफ़ी ज़्यादा होती है।
जी। जी। जी।
और इन दिनों आपको बता दें बीजेपी भी वोट बैंक साधने के लिए हिंदुत्व का अभियान चला रहा है, जिससे कहीं ना कहीं बीजेपी भी काफ़ी चर्चे में बना हुआ है।
बिल्कुल, बिल्कुल।
तो चिराग पासवान का रुख है मोड़ना कोई छोटी सी बात नहीं हो जाती है।
जी, बिल्कुल। स्नेहा, जिस तरह से चिराग पासवान अभी बीजेपी से अलग होते हुए नजर आ रहे थे, उनका नाराजगी सब लोगों को नजर आ रहा था, लेकिन अभी फिर से चिराग पासवान मोदी मोदी के नाम का माला जपते हुए नजर आ रहे हैं और अभी बिहार विधानसभा भी बहुत नजदीक है, तो उस पर आप क्या कहना चाहेंगी? क्या ये कोई पॉलिटिकल पॉइंट ऑफ व्यू है या कोई पॉलिटिकल टर्न है चिराग पासवान की तरफ से?
देखिए तान्या, चिराग पासवान का मोदी मोदी का जाप करना बहुत नॉर्मल है, क्योंकि देखिए अभी उपचुनाव होने वाले हैं, अगले साल बिहार विधानसभा का चुनाव है और झारखंड का भी चुनाव आने वाले तेरह नवंबर को होने वाला है।
बिल्कुल। जी। जी। जी, जी।
तो ऐसे में देखिए राजनीतिक समीकरण से कहीं ना कहीं ये बातें सामने निकल कर के आ रही हैं कि अगर चिराग पासवान को राजनीति में बने रहना है, बिहार में अच्छा प्रदर्शन करना है, बिहार के लोगों की नज़रों में आना है, तो उनको कहीं ना कहीं मोदी मोदी का जो जाप करना ज़रूरी हो जाता है।
जी। जी।
क्योंकि देखिए कि चिराग पासवान की अगर बात की जाए तो उनके सांसद अभी फ़िलहाल बिहार की बात की जाए तो पाँच ही हैं और, और आगे अच्छे प्रदर्शन के लिए, बिहार में अच्छे प्रदर्शन के लिए, बिहार की जनता के हित में काम करने के लिए उनको ये संख्या कहीं ना कहीं बढ़ोतरी की उनको बहुत ज़्यादा अभी कयास है, आवश्यकता है।
जी। आवश्यकता जी।
तो सीधे तौर पर अभी जो उनका जो रुख है वो तमाम मुद्दों को लेकर के एक बहुत ही सामान्य रूप के तरीके से सामने आ रहा है।
जी। जी। जी, बिल्कुल। तो जैसा कि आपने हमारे दोनों सहयोगी से सुना कि किस तरह से चिराग पासवान अपना रुख फिर से बदलते हुए नजर आ रहे हैं। अभी हाल ही के दिनों में चिराग पासवान ने काफी नाराजगी जताई थी बीजेपी की तरफ से, लेकिन अभी तुरंत चिराग पासवान मोदी का माला जपते हुए एक बार फिर से नजर आ रहे हैं। तो अब देखने वाली बात ये होगी कि अब चिराग पासवान का राजनीतिक रुख क्या होने वाला है। तब तक के लिए बने रहिए हमारे साथ और देखते हैं news24। धन्यवाद।